So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में बात होगी ITC लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, ITC लिमिटेड में अगर देखें शेयर में आज हमें अच्छी तेज़ी देखने को मिली है, बट कल के लेवल क्या हो गए वो जानना यहाँ पर काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि कल यहाँ पर काफ़ी कंफ्यूजिंग लेवल क्रिएट हो सकते हैं जो आपको काफ़ी तगड़ा नुकसान करा सकते हैं। तो गाइस, जो नए इन्वेस्टर्स हैं जो खरीदने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल वो ध्यान रखना इन लेवल्स का। अगर आपने जल्दबाजी की तो आप फंस सकते हो। बट गाइस, वही जो पुराने इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने निचले प्राइस पे इसे खरीदा है उनके लिए बड़ी खुशखबरी यहाँ पर सामने आ रही है। तो वीडियो को एंड देख, देखना, क्योंकि डिविडेंड की अपडेट भी देखेंगे, टारगेट के अपडेट्स भी हम लेंगे। तो गाइस बिल्कुल चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को, वीडियो को कंटिन्यू करो, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तीन सौ three hundred and seventy four point fifty five rupees के लेवल पे इसने क्लोजिंग दी, तीन सौ चौहत्तर रुपये का लेवल है। यहाँ पर अगर देखें स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स के साथ क्लोजिंग दी है। यहाँ पर रिटर्न्स की बात करें तो वन पॉइंट थर्टी रुपीज़ के अराउंड ये शेयर बढ़ा है ज़ीरो पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट के बेसिस पे, और हमें उम्मीद है कि ये शेयर आगे भी ऐसा ही कंटिन्यू कर सकता है, ऐसे ही रिटर्न्स हमें कंटिन्यू यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। सो यहाँ पर अगर आप देखो एक महीने में शेयर अच्छे रिटर्न दे चुका है। Thirty six point fifty rupees के अराउंड की ग्रोथ आपको इस शेयर में देखने को मिलने वाली है। टेन पॉइंट एटी परसेंट के बेसिस पे इस शेयर में ग्रोथ है और ये आगे भी ऐसी ही ग्रोथ कंटिन्यू कर सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है गाइस। अब बिल्कुल यहाँ पर बड़े मोमेंटम स्टॉक में आने वाले हैं, एक अच्छी तेज़ी स्टॉक में हमें देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हो छः महीने में शेयर में क्या रिटर्न्स है। तो छः महीने में अगर देखा जाए गाइस तो स्टॉक यहाँ पर sixty three point thirty five rupees तक बढ़ चुका है। Thirty six twenty point thirty six percent के बेसिस पे शेयर में ग्रोथ है और आगे भी ये ग्रोथ बढ़ेगी। तो कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, बट गाइस उसने ऑलरेडी एक बड़े इंपॉर्टेंट लेवल पे सपोर्ट ले लिया है। तो कैसे मैं आगे बताने वाला हूँ, बट उससे पहले स्टॉक में कल का गिरावट का रीज़न तो मैंने क्लियर कर दिया था। यहाँ पर जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट बिल्कुल यहाँ पर जो ITC में उनका इनडायरेक्टली जो यहाँ पर स्टेक है उन्हें ये सेल करने की पूरी प्लानिंग कर सकता है। तो यहाँ पर इसी न्यूज़ की वजह से स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिली थी, बट गाइस कोई बात नहीं, स्टॉक जल्दी रिकवरी भी करने वाला है। और यहाँ पर अगर देखें दो अच्छी न्यूज़ भी आई है, जैसे यहाँ पर पहली न्यूज़ आपके सामने है, आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने यहाँ पर टारगेट दिया है, बिल्कुल बाय करने के लिए कहा है उन्होंने ITC को, ITC को बिल्कुल बाय करने के लिए कहा है। टारगेट भी उन्होंने दिया है चार सौ पचास रुपये का। तो बिल्कुल गाइस चार सौ पचास रुपये के बड़े टारगेट्स यहाँ पर आई सी आई आई सी टी आई सी सी की ओर से दिए जा रहा है ITC में, और वही आई सी सी आई सी आई सी सिक्योरिटीज़ की ओर से भी यहाँ पर टारगेट दिया जा रहा है। वो पहला यहाँ पर डायरेक्ट है आई सी आई सी आई डायरेक्ट, और यहाँ पर आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ है, इनकी ओर से भी बाय के लिए कहा जा रहा है। चार सौ बीस रुपये का टारगेट इनकी ओर से भी दिया जा रहा है। तो ये अच्छी न्यूज़ कुछ है। और वॉल्यूम देख लेते हैं गाइस, तो वॉल्यूम स्टॉक में क्या है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक करोड़ से ज़्यादा डिलीवरीज आज उठाई गई है, बिल्कुल एक करोड़ के अराउंड की डिलीवरीज आज स्टॉक में उठाई गई है। तो यहाँ पर वॉल्यूम तगड़ा नज़र आ रहा है। कल अगर देखें बिकवाली हुई थी इस शेयर में दो करोड़ के अराउंड की, फिर अगर देखें डिलीवरीज उठाई गई थी और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी था। वही अगर देखें वन वीक में फोर करोड़ है और वन मंथ में है टू करोड़। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो यहाँ पर लेवल्स हम देख लें आगे देखेंगे, उससे पहले हम कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े देख लेते हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में बायर्स और होल्डर्स को मिला के अगर देखे जाएगा तो कहीं ना कहीं 83% लोग इसमें पॉजिटिव नजर आएंगे, जिसमें 79% लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं और यहाँ पर 4% लोग हैं जो स्टॉक में आपको होल्ड करने के लिए इनकी ओर से कहा जा रहा है। तो यहाँ पर बिल्कुल, और इसी के बीच अगर देखें 17% लोग हैं जो स्टॉक में सेल करने के लिए कह रहे हैं, जो बिल्कुल यहाँ पर हमें नेगेटिव नज़र आते हैं। तो गैस बिल्कुल गैस यहाँ पर 79% लोग बाय और 4% लोग होल्ड के लिए, यानी 783% लोग पॉजिटिव आपको ITC में नज़र आएंगे। वही यहाँ पर देखें तो डिविडेंड की जो डेट है वो यहाँ पर मैं फिर से बता देता हूँ, 15 फरवरी 2023 के पहले अगर आप इस पर्टिकुलर शेयर को बाय करते हो तो आपको इंटरिम डिविडेंड मिलने वाला है छः रुपये पर इक्विटी शेयर का। बिल्कुल गैस छः रुपये पर इक्विटी शेयर आपको इसमें, अ, मिलेगा, तो आप बिल्कुल आप इसे बाय की ओर कर सकते हो, बट 15 तारीख से पहले आपको इस शेयर को ख़रीदना होगा। तो अब बात करेंगे लेवल्स की, तो इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अगर देखें 368 का जो लेवल है गाइस, यहाँ पर 368 का जो लेवल है ये एक आईएमपी लेवल है। बिल्कुल यहाँ पर एक आईएमपी लेवल है। तो यहीं पे स्टॉक में गिरावट के बाद यहीं पे जो कल गिरावट आई थी यहीं पे रुकी और यहीं से स्टॉक ऊपर की ओर भी जा रहा है। तो गाइस इसके पीछे का रीज़न क्या है तो मैं यहाँ पर बताऊंगा। उससे पहले आप देख लो स्टॉक ने किस तरीके से रिटर्न्स दिए हैं। अगर 368 के लेवल, लेवल को भी नीचे की ओर अगर ये ब्रेक कर देता है तो आने वाले टाइम में ITC सपोर्ट कहाँ लेगा, जो उसका नेक्स्ट सपोर्ट होगा वो कौन सा यहाँ पर हो सकता है, तो वो सपोर्ट रहेगा 360 रुपीज़ का। कई लोगों का मानना है कि शेयर 360 तक आ सकता है, बट गाइस वो कब आएगा, जब ये 368 के लेवल को ब्रेक करेगा। बट जब तक 368 के लेवल के ऊपर ITC ट्रेड कर रहा है तब तक यहाँ पर कोई चांसेस नहीं है इसमें नीचे आने के। तो वो लेवल बताऊंगा। तो यहाँ पर अगर देखें ITC में प्योर प्राइस एक्शन काम करता है, हमने अच्छे रिटर्न्स गेन इसमें होते हुए नजर आए हैं हमें। यहाँ पर स्टॉक में पहले 360 के लेवल से ही गिरावट आई, ये लेवल है। फिर उसके बाद स्टॉक में 350 के अराउंड के लेवल से गिरावट आई, जो ये लेवल यहाँ रहा। फिर 340 के लेवल से, और फाइनली इसने जब इस पर्टिकुलर रेंज को ब्रेक किया, इस पर्टिकुलर रिजेक्शन, इस particular, uh, falling wedge time, falling wedge pattern को ब्रेक किया, तो उसके बाद स्टॉक में तगड़ी बढ़त हमें देखने को मिली। फिर उसके बाद ये शेयर आ रहा है फिर से ऊपर की ओर तो गया, फिर नीचे आ रहा है, 368 के लेवल पर सस्टेन कर रहा है। तो यहाँ से जो मोमेंटम है वो हमें तगड़े नज़र आ सकते हैं। इसीलिए कई बड़े फर्म्स की ओर से यहाँ पर ITC में बिल्कुल बाइंग, बाइंग के लिए कहा जा रहा है, 400 प्लस के टारगेट दिए जा रहे हैं। जेफरीज ने भी यहाँ पर बड़ा टारगेट दिया है, तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। तो वही अगर बढ़े आगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा संभल कर कल रहना पड़ सकता है, क्योंकि स्टॉक में ये बन रहा है एक राइजिंग वेज टाइप चैनल, बिल्कुल एक राइजिंग वेज टाइप पैटर्न हम इसे कह सकते हैं। ऊपर अगर ट्रेड लाइन बनाओ तो बिल्कुल रिजेक्शन हमें मिल रहे हैं।
तो इन कुछ चीज़ों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो बिल्कुल गाइस यहाँ से स्टॉक में रिजेक्शन है, आप देख सकते हो। स्टॉक में पहले तो यहाँ से गिरावट आई, फिर यहाँ से रिजेक्शन आया, फिर यहाँ से रिजेक्शन आया, नीचे यहाँ पर सपोर्ट मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, फिर सपोर्ट मिलेगा, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में हुआ है। तो कल के लिए मैं इसीलिए बोल रहा हूँ संभाल कर रहना आपको पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेकडाउन आ रहा है और ये ब्रेकडाउन अगर कंफर्म होता है तो स्टॉक में फिर से 368 का जो ये लेवल है अचीव होता हुआ हमें नज़र आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर होने वाला है एक फॉल क्रिएट। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर आपको थोड़ा बचना चाहिए, क्योंकि एक डिसेंडल टाइप ट्राइंगल किसे कहा जाता है, डिसेंडल टाइप ट्रायंगल इसे कहा जाता है, तो ये कहीं ना कहीं बियरिश पैटर्न आपके लिए साबित होगा। सो यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में इस पर्टिकुलर रेंज से ही यहाँ पर अगर देखें इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लेता हुआ हमें नज़र आ सकता है, आ, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल पहले भी रिजेक्शन इस यहाँ पर मिले हैं, तो हो सकता है यहाँ पर भी हमें रिजेक्शन मिल जाए, क्योंकि एक डबल टॉप टाइप सीन भी यहाँ पर क्रिएट होने वाला है। डबल टॉप टाइप सीन में किसे बोल रहा हूँ, यहाँ पर आप देखो एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो भी क्रिएट हो रहा है, तो यहाँ से एक फॉल हमें देखने को मिल सकता है। बट गाइस 368 के लेवल पे सपोर्ट लेगा, क्योंकि ये ही लेवल से काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर से ही गिरावट हमें देखने को मिली थी ऊपर भी, और यहाँ से भी हमें गिरावट देखने को मिली, तो हो सकता है यहीं पे सस्टेन करके ऊपर की ओर जाए, तो देखना होगा आगे क्या होता है। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हम कर चुके हैं ITC लिमिटेड को लेकर इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.